Hello guys, welcome welcome to your favourite channel Rajiv competitive classes. आज हम जो लेके आए दोस्तों, वो लेके आए प्राचीन गुप्त काल। जी हाँ दोस्तों, आपका आपका Prachin bharat यानी भारत में आपका ये गुप्त काल आया था, गुप्त काल का स्थापना हुआ था। तो इसमें जो महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आपका सड़सठवीं Bpsc होगा, उसके लिए ये सड़सठवीं Bpsc स्पेशल क्वेश्चन लेके आए जो आपके Exam में गुप्त काल से पूछे जा सकते हैं सड़सठवीं Bpsc में। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। तो सबसे फर्स्ट आपका पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि गुप्त वंश का स्थापना हुई। तो गुप्त वंश का स्थापना कब हुई? तो 319 ईस्वी में गुप्त वंश का स्थापना हुई। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त साम्राज्य, क्या लिखा हुआ है, गुप्त साम्राज्य की स्थापना शासक ने की। किस शासक ने की? मतलब कह रहा है गुप्त साम्राज्य की स्थापना शासक ने की थी, यानी किस शासक ने की? तो आपका श्री गुप्त ने की, श्री गुप्त ने की, याद रखें। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि महाधिराज की उपाधि धारण की। तो महाधिराज की उपाधि धारण किसने की? आपका चंद्रगुप्त प्रथम ने की। ठीक है, चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देते हुए कि आर्यभट्ट, क्या लिखा हुआ है, आर्यभट्ट वंश के समकालीन थे। तो ये आपका गुप्त वंश के समकालीन थे, यानी आर्यभट्ट आप जानते हैं महान वैज्ञानिक, तो वो कौन से वंश के समकालीन थे? तो वो गुप्त वंश के। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि गुप्त वंश के शासक को कविराज कहा गया था। तो ये आपका समुद्र गुप्त को कहा गया था। जी हाँ, किसको? समुद्रगुप्त को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि राजा ने Vikramaditya की उपाधि धारण की थी। Vikramaditya की उपाधि धारण की थी तो आपका चंद्रगुप्त ने, चंद्रगुप्त ने उपाधि धारण की थी किसकी? Vikramaditya की। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा। जी हाँ, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा गया। जी हाँ, ये भी क्वेश्चन आती है कि आपका समुद्रगुप्त किसे कहा जाता, मतलब भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? किसे? समुद्रगुप्त को। और समुद्रगुप्त को नेपोलियन किसने कहा? तो ये आपका भारत में किसने कहा? विसेट स्मिथ ने कहा। जी हाँ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, अगला क्वेश्चन है कि गुप्त काल की सोने की मुद्रा को कहा जाता था। तो दीनार कहा जाता था। गुप्त काल की सोने की मुद्रा, जो गुप्त काल में सोने की मुद्रा होती थी उसको कहा जाता था कि दीनार कहा जाता था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग कहा जाता था। तो ये आपका गुप्त युग को कहा जाता था। ठीक है दोस्तों। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई, तो ये आपका गुप्त युग में हुई। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पर। दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि लिखा हुआ है गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था। गुप्त जो राजवंश है वो किस लिए प्रसिद्ध था? तो ये आपका कला एवं स्थापत्य के लिए आपका प्रसिद्ध था। यार यानी उस राजवंश में कला होते थे, ये सब के लिए वो प्रसिद्ध था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया हुआ है कि क्या लिखा हुआ है, शंकद गुप्त को किस स्तंभ लेख में सक्रोपम कहा गया? तो ये आपका कहा गया था कहोम स्तंभ लेख में। जी हाँ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या लिखा हुआ है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने Vikramaditya की उपाधि कब धारण की? चंद्रगुप्त द्वितीय ने Vikramaditya की उपाधि कब धारण की? तो ये आपका शंकों का उन्मूलन करने के बाद। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि मेहरौली दिल्ली स्थित लौह स्तंभ का निर्माण किस सदी में हुआ? तो ये आपका चौथी सदी, चतुर्थ सदी ईस्वी में हुआ था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिखा हुआ है गुप्तकालीन शासन प्रणाली किस प्रकार की थी? तो ये आपका राजतंत्रात्मक है, ठीक है, तो ये आपका उस तरह का प्रणाली था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपका दिया हुआ है कि लिखा हुआ है फाहिन, फाहान द्वारा रचित ग्रंथ फोकुओं की में निम्न में से किसका विवरण नहीं मिला? तो ये आपका बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का विवरण नहीं मिला। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त संवत 319 से 320 को प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ये आपका चंद्रगुप्त फर्स्ट को दिया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि चंद्रगुप्त फर्स्ट ने गुप्त संवत का प्रारंभ किस उपलक्ष्य में किया? तो ये आपका अपने राज्यरोहण के स्मारक के रूप में, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया हुआ कि लिखा हुआ है प्रयाग प्रस्थित अभिलेख का लेख हरिसेन किस शासक का दरबारी कवि था? तो ये आपका समुद्रगुप्त का था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि लिखा हुआ है गुप्त काल की सोने की मुद्रा को कहा जाता था? तो ये दीनार कहा जाता था, ठीक है। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नगरों का क्रमिक पतन किस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी? तो ये आपका गुप्त काल, इसका राइट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि किस वंश के शासक ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों, ब्राह्मणों का को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था? तो ये आपका गुप्त वंश का राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि लिखा हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्न में से किस काल में स्त्रियों की पुरुषों से बराबरी थी? तो ये आपका गुप्त काल में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया हुआ है कि लिखा हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन कि अजंता गुफाओं के सरीखी या जैसी गुफाओं मध्य प्रदेश में कहाँ है? तो ये आपका बाघ यानी धार में, ठीक है, बाघधार। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि गुप्त वंश ने अवधि में शासन किया? तो कब से कब अवधि में शासन किया, यानी 319 से शुरू हुआ और 500 ईस्वी में जाके खत्म हुआ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि गुप्तकालीन सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर कहाँ प्राप्त हुआ? तो ये आपका बयाना भरतपुर में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस गुप्त शासक को नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक माना जाता था? तो ये आपका कुमार गुप्त पहले को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित किस एक पतन से संचालित होता था? तो ये आपका ताम्रलिपित। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्कों कहलाते थे, तो ये आपका रूपक कहलाते थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह प्रथम भारतीय विद्वान कौन था जिसने गणित को एक पृथक विषय के रूप में स्थापित किया? तो ये आर्यभट्ट जो आपके गुप्त काल के शासन में आते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सही सुमेलित नहीं है? तो ये आपका प्रयाग प्रस्ति रवि कृति, ठीक है, इसका ये आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि लिखा हुआ है Prachin bharat में गुफा गुप्त काल से संबंधित गुफा चित्रांकन के केवल दो उदाहरण उपलब्ध हैं। इनमें से एक अजंता की गुफा में किया गया चित्र चित्रांकन है और दूसरा गुप्त काल के चित्रांकन का दूसरा अभिष्ट उदाहरण किस स्थान पर उपलब्ध है? तो ये पूछा गया है, तो ये आपका बाघ गुफा है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है पुंड्रवर्धन भूति प्रांत अवस्थित थी, तो ये आपका उत्तर बंगाल में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है अजंता चित्रा, क्या लिखा हुआ है, अजंता चित्रकारी का विषय वस्तु निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये आपका बौद्ध धर्म से संबंधित है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रीलंका के राजा मेघवर्मन ने किस स्थान पर भगवान बुद्ध का मंदिर बनवाया था? तो ये आपका इसका राइट आंसर मतलब बनवाने के लिए समुद्रगुप्त से अनुमति मांगी थी। भगवान बुद्ध का मेघवर्धन ने किस स्थान पर उनका मंदिर बनवाने के लिए, बुद्ध भगवान का मंदिर बनवाने के लिए समुद्रगुप्त से स्थान मांगी थी, अनुमति मांगी थी, अनुमति मांगी थी सॉरी। तो ये आपका बोध गया में, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मंदिर निर्माण कला का जन्म, क्या लिखा हुआ है, मंदिर निर्माण कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ? तो ये आपका गुप्त काल में हुआ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त काल के सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन थे? तो ये आपका विष्णु थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिखा हुआ है धन्वंतरी थे, तो ये आपका चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राज दरबार के नवरत्न में से एक जो कि प्रसिद्ध चिकित्सक थे, तो ये आपका कौन थे, धन्वंतरी थे, ठीक है, ये वो आदमी थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त संस्थापत्य कला का सर्वोत्कृष्ट मंदिर निम्न में से कौन है? तो ये आपका देवगढ़ का दशावतार मंदिर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है कि लिखा हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त काल को Prachin bharat का क्लासिकल युग क्यों कहा जाता था, क्यों कहा जाता था? तो ये आपका कला व साहित्य के क्षेत्र के अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंचने के कारण कहा जाता था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त का यहाँ पर लिखा हुआ है गुप्त युग में भू राजस्व की दर थी, तो ये आपका उपज का छठा भाग, इसका राइट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है दिल्ली के मेहरौली के कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण में स्थित प्रसिद्ध लौह स्तंभ किसकी स्मृति है? तो ये आपका चंद्र की, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि सोने के सर्वाधिक सिक्के की किस काल में जारी किए गए? तो ये आपका गुप्त काल में किए गए, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पर लिखा हुआ है यूरोपीय भाषा में अनुदित या अनुवादित प्रथम भारतीय ग्रंथ कौन सा है? तो ये आपका अभिज्ञान उत्कलम, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देते हुए कि लिखा हुआ है पैंतीस नंबर का क्वेश्चन है कि कथन ए Prachin bharat में सामंती व्यवस्था डल सिस्टम का अभ्युद सैनिक अभियानों में देखा जाता जा सकता है। कथन आर गुप्त काल में सामंती व्यवस्था का पर्याप्त विस्तार हुआ था। तो इसका राइट आंसर होगा ए और बी दोनों ही सही है, किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, ठीक है। इसका ये राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्तमान, वर्तमान गणित में दशमलव प्रणाली आविष्कार का श्रेय निम्न में से किस युग को है? तो ये आपका गुप्त युग को है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देते हुए लिखा हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन की निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने अपने सिक्कों पर अपने को वीणा बजाते हुए आकृति में अंकित करवाया है? तो ये आपका समुद्रगुप्त, इसका राइट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस गुप्त शासन ने दक्षिणापथ में स्थित बारह राज्यों पर धर्म विजय की? तो ये आपका इसका राइट आंसर समुद्रगुप्त। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने अंतिम शासक रुद्र सिंह तृतीय को पराजित कर और उसकी हत्या कर शकों का अंतिम रूप से अनुमूलन किया? तो इसका राइट आंसर चंद्रगुप्त द्वितीय हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुदर्शन लिखा हुआ है सुदर्शन झील जीरका निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य के सौराष्ट्र प्रांत के गवर्नर पुष्पगुप्त ने करवाया था तथा जिसकी मरम्मत पहली बार शक शासक रुद्रदमन में करवाई थी। कि दूसरी बार मरम्मत किसने करवाई? तो इसकी दूसरी बार मरम्मत किसने करवाई? पहली बार तो आपका शक शासक रुद्रदमन ने करवाई, तो दूसरी कौन किसने करवाई? तो इसका राइट आंसर होगा स्कंद गुप्त ने, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर देखते हुए मिहिरकुल का संबंध था? तो ये आपका इसका आंसर हूणों से, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगला क्वेश्चन है, परम भागवत उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक था? तो ये आपका समुद्रगुप्त था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का नेपोलियन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में से ऐसा व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल वैज्ञानिक और गणितज्ञ था? तो ये आपका आर्यभट्ट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका? तो ये आपका संकट गुप्त था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुछ विद्वानों के अनुसार कवि कालिदास किसके राजकवि थे? तो ये आपका चंद्रगुप्त द्वितीय यानी Vikramaditya. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिखा हुआ है उत्तर गुप्त के उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ था वह था वह कौन सा विश्वविद्यालय था? तो वो था आपका नालंदा विश्वविद्यालय। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फाहान कहाँ का निवासी था? तो ये आपका फाहान जो था वो चीन का निवासी था, भारत जो आया था वो। अब यहाँ पर लिखा हुआ है सेतुबंध का रचना लिखा हुआ है रचनाकर प्रवरसेन द्वितीय किस वंश का शासक था? तो ये आपका वाकाटक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया? तो ये आपका समुद्रगुप्त को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी किस विजय की खुशी में चांदी के विशेष सिक्के जारी किए? तो ये आपका शंकों को पराजित करने के बाद जारी किए। तो आज का हमारा यही टॉपिक था दोस्तों। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दिया है। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ। यानी आज हमने गुप्त काल के जितने भी गुप्त काल में जो राजा थे, महाराजा थे, जो आपके इसमें जो जो आए थे, नेपोलियन भी बता दिया, समुद्रगुप्त, सब मैंने आपको बताया। तो गुप्त काल के बारे में इसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो सड़सठवीं Bpsc जो है उससे स्पेशल इसमें क्वेश्चन लिए गए थे जो आपके Exam में आ सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। चलिए मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ।